हेलो दोस्तों आज मैं आपकी लेकर आई हूँ एक बहुत आसान सी असरदार रेमिडी दोस्तों अगर आपके फेस पर बहुत जादा दाग धब्बे हो रहे हैं जाईया हो गई है चेहरे की रंगर चली गई है टैनिंग हो गई है या फिर चेहरा एकदम रूखा सूखा लगन लगा है तो दोस्तों ये डेमिडी आपके लिए है तो चलिए बिन रवेशत की वीडियो को स्टार्ट करते हैं कि इस रेमिडी को बनाने के लिए सबसे पहले आपको 2,5 चोटा चमच पिसी हुई सकर लेना है और इसके साथ ही आपको लेना है थोड़ा सा एलोवेरा जेल ए लेना है और इसके साथ ही आपको इसमें डालना है कुछ बुन्दे निम्गू की रस्की इसके बाद मैं इन्हें अच्छे से मिकस कर लेना है तो दोस्तों हमारा जो पैस्ट है वो तयार है इसे मैं अपने फेस पर आपको लगा कर बताती हूँ तो दोस्तों इस रेमिडी को अपने फेस पर लगाने से पहले फेस को अच्छे से धूले पोंच लिए फिर पूरे फेस पर इस पैस्ट को आपको लगा लेना है पूरे फेस पर इस पैस्ट को लगानी के बाद मैं इसे 10 मिनिट के लिए अपने फेस पर लगा कर रखना है और 10 मिनिट होने के बाद मैं आपको हलके हाथों से पूरे फेस की मसाज कर लेनी है मसाज होई चुकी है फेस को पानी से दो लेना है दोस्तों इस तरह से आप सब्ता हमें दो बार इस पैस्ट को अपने फेस पर लगा सकते हैं काफी अच्छा है दोस्तों ये आपकी स्किन को डीबली क्लीन कर देगा और अगर आपके कील मुहा से हैं तो उनको भी ये हटाने में मदद करेगा चेहरे की गंदगी को हटाएगा इस किन डीबली क्लीन हो जाएगी तो चेहरा एकदम चमकेगा काफी अच्छी रेमेडी है आप जरू सरू ट्राय करके देख सकते हैं तो दोस्तों ये था मेरा चोटा सा वीडियो पसंद आए तो लाइक सेर कर दीजेगा चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा थैंक्यू वीडियो को देखने के लिए